नमस्कार, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। आप सभी का स्वागत है आपके खुद के यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है ChachaKeFacts. मेरा नाम नितिन है, मैं कहानियां सुनाता हूं। कभी फैक्ट्स, कभी ईश्वर से जुड़े चमत्कार, कभी रोचक पौराणिक कथाएं और कभी तीसरी शक्ति यानी भूत प्रेत आत्माओं से जुड़े कुछ ऐसे किस्से, कुछ ऐसी बातें जो कि कहानी के माध्यम से समझाता बताता हूँ। अगर आपके पास कोई ऐसा एक्सपीरियंस है जो आप हम तक लाना चाहते हैं तो मुझे मैसेज करिएगा। Facebook, WhatsApp, Insta, comment section, कहीं भी आप मुझे मैसेज कर सकते हो। थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन कहानी हर किसी की हम अपलोड करने की पूरी कोशिश करते हैं। देखिए, आज की कहानी से एक बात तो साफ हो गई कि जब दो दोस्त, पक्के दोस्त एक साथ होते हैं तो इस तरह की दिलेरी तक दिखा देते हैं, लेकिन ये किसके सामने दिलेरी दिखा रहे हैं, ये मूर्खता हो गई। इन्हें जब तक नहीं पता था जब तक तो सही था, लेकिन उसके बाद हिम्मत जुटाकर इन दोनों ने जो काम किया वो काबिल तारीफ रहा। क्या, कैसे, कब हुआ बताऊंगा थोड़ी सी देर बाद। अभी फिलहाल चैनल का इंट्रो, फिर उसके बाद आखिर कहानी शुरू करूंगा। कहीं मत जाइएगा, पूरी कहानी सुनिएगा। हर हर महादेव। कहानी शुरू करने से पहले एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिएगा ज़रूर, और कमेंट में लिखिएगा जय वीर बालाजी महाराज, आपका नाम, आपकी जगह, कौन सी जगह से आप ये वीडियो देख रहे हो। कहानी अजय और सूरज की है। अजय और सूरज 10वीं कक्षा तक दोनों एक ख़ास दोस्त बन के रहे। बहुत सारे ऐसे राज हैं जो कि इन दोनों को एक दूसरे के बारे में पता थे, लेकिन वक्त बदला और अजय और सूरज की ये दोस्ती यहाँ पर टूट गई। सूरज के जो पिता हैं, इनका गवर्नमेंट जॉब था, तो इन्हें काम के सिलसिले में जगह छोड़नी पड़ी, दूसरी जगह जाना पड़ा। दोनों दोस्तों के बीच में आंसुओं के साथ विदाई हुई। दोनों बहुत एक दूसरे को पसंद करते थे, लेकिन 11वीं, 12वीं और अब कॉलेज अलग-अलग पढ़ाई करनी पड़ेगी, ऐसा हुआ। लेकिन हाँ, गर्मियों की या सर्दियों की कभी भी जो छुट्टियों का मौका मिलता था, ये दोनों मिलते थे। अजय और सूरज अब बस अपनी यादों के साथ ही थे, एक नए मित्र की तलाश में थे, लेकिन दोनों के पास ऐसा कोई दोस्त नहीं आया जो एक दूसरे की जगह बदल दे या उनकी जगह आ जाए। अब होता क्या है कि 12वीं का दौर शुरू हुआ, पढ़ाई में दोनों मसरूफ़ हो गए, बहुत ज़्यादा पढ़ाई करने लगे, बेहतरीन, मतलब कि रात दिन पढ़ाई कर रहे हैं। और दोनों ने शायद एक कसम उठा रखी थी कि अपने अपने स्कूल में टॉप करना है। दोनों अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं, एग्ज़ाम्स बहुत बेहतरीन हुए और उसके बाद एक तसल्ली कि अब हम दोनों दोस्त एक दूसरे के साथ मिलेंगे, बैठेंगे, बात करेंगे, घूमेंगे, खाएंगे, पिएंगे, जो मर्ज़ी करेंगे। अब हमें कोई रोकने टोकने वाला नहीं, क्योंकि हमने एग्ज़ाम बहुत अच्छे दिए हैं। दोनों के माता पिता भी एक दूसरे को जानते हैं, पसंद करते हैं और उनकी भी दोस्ती बहुत समय पहले से है।
सूरज के माता पिता ने कहा कि भाई हमारा तो जाना नहीं हो पाएगा, लेकिन बेटा एक काम कर, तू बस पकड़ कर अपने दोस्त से जाकर मिला, तीन चार दिन उसके घर पर रही हो और फिर अपने आप आ जाइयो। सूरज ने खुशी खुशी बात एक्सेप्ट कर ली क्योंकि उसके तो मन में था। अजय भी चाह रहा था कि भाई मेरा दोस्त आए, बैठे, बात करे, घर रहे या मैं उसके घर जाऊं। ऐसा इन दोनों का पहले ही विचार था कि एग्ज़ाम के बाद कहीं ना कहीं घूमने जाएंगे। एक खुशी का माहौल, सब कुछ बेहतरीन। और इस वक्त दोपहर का तकरीबन एक सवा के आसपास का समय था। घर वालों ने सबने welcome करा और पूछा इससे कि बेटा एग्ज़ाम कैसे हुए। इसने बताया कि बहुत बेहतरीन हुए हैं और जितनी उम्मीद थी उससे अच्छे ही एग्ज़ाम हुए हैं। आ, मतलब नाइन्टी परसेंट के आसपास तो नंबर आएंगे, मतलब ऐसा हमें लगता है। सूरज ने भी यही बात बोली, अजय ने भी यही बात बोली, यानी कि दोनों ने पढ़ाई एक तरीके से करी है और ये भी कह सकते हैं कि दोनों का तरीका ही एक है पढ़ने का। दोनों खुश हैं, माता पिता भी संतुष्ट हैं कि बच्चे पढ़ने में भी अच्छे हैं, तो अब इन्हें रोक टोक है नहीं क्योंकि भाई अब बारहवीं हो गई है एक तरह से और अब कॉलेज में आएंगे, फिर उसके बाद जब ग्रेजुएशन हो जाएगा तो जॉब करना है, बिजनेस करना है। तो यानी बच्चे अब बड़े हो चुके हैं, समझदार हो चुके हैं। एक समस्या तो दिल से, दिमाग से निकल चुकी है कि इनके लिए हमें कुछ ज़्यादा परवाह करने की ज़रूरत है। इन दोनों ने यहाँ से बाइक उठाई और निकल गए घूमने के लिए। काफ़ी दूर जाने के बाद एक जगह ढाबे पर रुके, खाना वाना खाया, फिर उसके बाद कहीं निकल गए। मतलब पूरा दिन बस ये घूम रहे थे और एक दूसरे को अपने अपने स्कूल की बातें बता रहे थे कि मेरा कोई नया दोस्त बना है, हमने स्कूल में ये किया, मैंने एग्ज़ाम में ये करा था, ये वाला एग्ज़ाम मेरा बहुत अच्छा गया, ये थोड़ा सा लाइट गया। मतलब डिस्कशन चलते चलते रात के नौ बज गए। अब जब नौ बजे तो इन्होंने देखा कि सामने से एक बारात आ रही थी और बारात में इन दोनों का हमेशा से मन करा कि भाई थोड़ा सा नाच गाना कर लिया जाए, है ना, तो मज़ा आता है इन दोनों को। ऐसे ये भी कह सकता हूँ कि किसी भी शादी में जाकर थोड़ा सा खाना खाकर भाग आते हैं, मतलब इस तरह का इन दोनों का था। जैसा इन्होंने जो बताया वो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। इन्होंने बाइक साइड में लगाई, बारात में थोड़ा पंद्रह बीस मिनट इन्होंने मज़े करे, डांस करा, पसीने बहाए। उसके बाद देखा आसपास की जो बारात का स्थल है वो कहाँ है, यानी जो शादी जहाँ पर हो रही है। तो जिस जगह की ये कहानी है वहाँ पर कोई बहुत बड़े बड़े बैंकट नहीं थे, बड़े बड़े खेत हुआ करते थे और खेत में ही टेंट लग जाता था और वहीं शादी समारोह वगैरह हो जाता था, कोई समस्या नहीं। अब ये दोनों अच्छे कपड़े पहने तो थे ही, मुँह हाथ धोया और पहुँच गए शादी में। वहाँ खाना वगैरह खाकर जब चल रहे थे तो देखा दूर एक औरत खड़ी है और वो थोड़ी सी इस व्यवस्था में लग रही है कि जैसे शादी में तो नहीं आई। ये कह सकते हैं कि वो आ, आते हैं ना कि भाई शादी में कोई मदद के लिए आ जाता है कि घर के लिए कुछ रोटी दे दो, कुछ सब्जी दे दो, आ, मतलब जो कि सक्षम नहीं है, जो कि घर मांग कर खाना लेकर जाएंगे और उनके घर वाले भी खाना खा लेंगे। इन दोनों को उस पर तरस आया। दीदी आप यहाँ क्यों खड़ी हो? उसने कोई जवाब नहीं दिया।
ये सवाल सूरज ने किया था। अजय ने कहा कि आ, हमें यहाँ से चलना चाहिए और जब हम जानते ही नहीं कि किसकी शादी है, क्या हो रहा है, यहाँ फंक्शन क्या है, तो हमें ज़्यादा किसी से कोई बात नहीं करनी चाहिए। ये अपने आप देख लेंगी अपने खाने की व्यवस्था जो है। नहीं नहीं, फिर भी इनसे एक बार पूछ तो लेते हैं कि इन्हें मतलब चाहिए क्या, अगर इन्हें कोई समस्या है तो तो समस्या है तो हम इसमें क्या करेंगे, तू चल भाई, मेरे को ये मतलब कुछ अजीब सा लग रहा है, इनके जो आ, मतलब शक्ल सूरत है या मतलब इनको देखकर कुछ अजीब सा नहीं लग रहा तेरे को? अरे तो हो रहे हैं गंदे कपड़े की वजह से तू ऐसा बोल रहा है क्या? नहीं, गंदे कपड़े की बात नहीं है, इनका जो लेफ्ट हैंड है उसे ध्यान से देख, दोनों हाथों में फ़र्क कैसे है। अरे होता है किसी किसी का भाई, तो इसमें दिक्कत ही क्या है, कभी देखा है तूने ज़िंदगी में ऐसा? इस महिला का एक हाथ थोड़ा लंबा था, मतलब दोनों हाथों में इतना फ़र्क था कि वो घुटनों तक था, ठीक है। ऐसा भी कह सकते हैं कि जैसे उसने कोई नकली हाथ लगा रखा हो, क्योंकि इतना लंबा हाथ अक्सर नहीं देखा होगा लोगों ने। और उस हाथ की उंगलियां भी थोड़ी लंबी लगी और कुछ डरावना सा उसका हाथ, मतलब वो छुपा रही थी उस हाथ को एक तरह से। इन दोनों ने यहाँ ज़्यादा देरी नहीं करी, अपना मोटरसाइकिल पर बैठे और चल दिए। तकरीबन आधा घंटा इन्होंने मोटरसाइकिल चलाई है। अजय मोटरसाइकिल चला रहा है और सूरज उसके पीछे बैठा हुआ है। यहाँ घूमने सूरज आया, ठीक है, ध्यान रखिएगा कहीं कहानी में मैं नाम में इधर उधर कंफ्यूज हो जाऊँ तो ध्यान रखिएगा, कहानी के साथ रहिएगा तो आप समझ पाएंगे, अदरवाइज़ थोड़ा सा भी इधर उधर हुए तो आ, कहानी हाथ से निकल जाती है। अजय मोटरसाइकिल चला रहा है और सूरज उसके पीछे बैठा हुआ था। अब चलते चलते जब कुछ देर हुई तो एक जगह चाय पीने को ये दोनों जने रुक गए। जिस जगह ये चाय पी रहे थे, जिस लकड़ी की टेबल पर ये बैठे हुए थे, उससे तकरीबन सौ मीटर की दूरी पर वो औरत खड़ी दिखी दोबारा। अजय ने देखा और सूरज को बताया, सूरज ने भी देखा। फिर उसके बाद सूरज को यहाँ डर लगा, कह रहा भाई ये कोई साधारण नहीं है और ये हमारा पीछा कर रही है। नहीं मतलब ये हमारी आंखों का भ्रम भी तो हो सकता है ना कि रोड के उधर जो खड़ी है ये औरत वही हो, ये वही है भाई। और तू अब इस बात को ना जाकर चेक मत करियो, तेरे में बहुत गंदी आदत है ये, ऐसा है तो क्यों है, ये कोई साधारण नहीं है, यहाँ से चल। इन्होंने चाय का कप रखा, पैसे दिए और जब चलने लगे तो हड़बड़ाहट में ये लड़खड़ाए और गिरे। तभी उस चाय वाले भैया ने कहा कि बेटा ठीक हो? कहते हाँ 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 जी बस सब ठीक है। नहीं बेटा कोई बात है तो बताओ, सब कुछ ठीक है ना, दोनों ठीक हो? हाँ हाँ सब सब सही है। अब ये बात कर रहे हैं इससे, लेकिन बार बार देख रहे हैं उस तरफ, और वो औरत जो रोड के उधर थी अब रोड के इस तरफ आ चुकी है, ठीक है, मतलब रोड पार हो गया, लेकिन वो कितनी देर में हुआ, कैसे हुआ, इन दोनों को कुछ नहीं पता था। हड़बड़ाहट में मोटरसाइकिल पे बैठे और किक पे किक लगा रहे हैं, किक पे किक लगा रहे हैं, लेकिन मोटरसाइकिल स्टार्ट नहीं हो रही।
इस वक्त सूरज मोटरसाइकिल स्टार्ट कर रहा था, अजय उसके पीछे बैठा है और अजय बार बार कह रहा है कि भाई वो पास आ रही है, जल्दी मोटरसाइकिल चला, भाई वो पास आ रही है, जल्दी मोटरसाइकिल चला। अब ये चाय वाले ने पूछा कि बेटा तुम ठीक हो, कौन आ रही है, कौन दिख रहा है, क्या बोल क्या रहे हो तुम दोनों? नहीं भैया फटाफट मोटरसाइकिल स्टार्ट कर। इनने स्टार्ट करी और एंड मौके पे जैसे पिक्चरों में नहीं दिखाते कि एकदम से प्रेत आया और उससे पहले मोटरसाइकिल स्टार्ट हो गई या गाड़ी स्टार्ट हो गई और हम वहाँ से भाग गए, ऐसा इनके साथ हुआ, एकदम फिल्मी। जब ये घर पहुँचे हैं तो दोनों पसीने पसीने। आते के साथ ही वहाँ माता पिता को इसने सब बताया अजय ने कि ऐसा ऐसा हुआ है और हमने किसी औरत को देखा है, वो बड़ी डरावनी थी, भयानक थी, उसका एक हाथ लंबा था, लंबे लंबे नाखून से दिख रहे थे, लंबी उंगलियाँ थी, बड़ी अजीब सी, मतलब उसकी जो पर्सनैलिटी थी वो डरावनी थी, जैसे कभी कोई भूत प्रेत आत्मा देख लिया हो हमने, चुड़ैल जैसी थी। पापा को यहाँ हंसी आई, तुम दोनों स्कूल जाते हो, ट्वेल्थ क्लास में हो, तुमने एग्ज़ाम दिए हैं, क्या सोचेंगे तुम्हारे टीचर, तुम <laughs> कैसा दिमाग रखते हो, भूत प्रेत आत्मा। अगर हम दोनों कहें, तुम्हारे मम्मी पापा कहें तो समझ भी आता है कि हमारे ज़माने में कभी भूत प्रेत आत्मा, अरे तुम दोनों आज के बच्चे हो और कैसी भूत प्रेत की बातें करते हो। ये बात आई गई हो गई। ये तीन दिन यहाँ पर रुका है, लेकिन तीन दिन तक ये डर नहीं गया। इसके घर जाने का वक्त हुआ और सूरज ने अजय से एक प्रॉमिस लिया कि तू उस तरफ अब कभी दोबारा नहीं जाएगा, क्योंकि मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ, लेकिन मेरे भाई तू यहाँ अकेला रह जाएगा और तेरे मन का जो डर है सिर्फ मैं दूर कर सकता हूँ, लेकिन मैं यहाँ नहीं, तो तू प्लीज़ जाइयो मत चेक करने के लिए कि वो कौन है, कहाँ है, और अगर कभी दोबारा दिखी तो मुझे फ़ोन ज़रूर करियो, या तू मेरे साथ चलियो, यहाँ मत रुक। उसने कहा कुछ बात नहीं है यार, ये ठीक है, मैं भूल गया, बार बार उस बात को सोचकर हम करेंगे क्या, उसके बाद हमें कभी दिखी भी तो नहीं है, बात यहाँ आई गई हो गई। अब यहाँ सूरज जो है अपने घर वापस आ गया, अपने मम्मी पापा को सब कुछ बताया। इसके मम्मी पापा ने बात पर भरोसा किया कि हाँ ये सब कुछ होता है, उसे छलावा कहते हैं, जो कि पीछे चलता है, और जब तक वो नाम लेकर तुम्हें नहीं बुला रहा तब तक तो तुम एक तरह से बचे हुए हो, और जहाँ उसने तुम्हारा नाम पुकारना शुरू करा तो वो कोई भी रूप में हो सकता है, आपका घर का सदस्य लगेगा आपको कि आवाज़ दे रहा है, या आपका कोई ख़ास दोस्त, मतलब जिसको आप ना नहीं करोगे और उसके साथ चल दोगे। ऐसा होता है, छलावा होता है। अब इसके मन में ये जो डर तीन दिन में चार दिन में जाने वाला था, ये थोड़ा और पक्का हो गया। इसको समझ नहीं आ रहा कि मैं उसे भूलूं तो कैसे भूलूं। आंख बंद आंख बंद करते के साथ ही वही चेहरा डरावना भयानक सामने आता है। अब यहाँ रिज़ल्ट आया, रिज़ल्ट में दोनों के अच्छे नंबर आए, दोनों के 92-93% के आसपास रहे, बहुत अच्छा सब कुछ, घर वाले बहुत खुश है।
दोनों ने प्लान कर रखा था कि इन्हें फ्यूचर में क्या करना है। दोनों ने सेम कॉलेज में एडमिशन लिया, दोनों घर से दूर आए, दोनों ने एक रूम किराए पर लिया, मतलब पीजी लिया। वहाँ पर रहना और एक पुरानी दोस्ती वापस से शुरू हो गई और कॉलेज की पढ़ाई और कॉलेज में नए दोस्त और सब कुछ बेहतरीन। वो जो एक याद थी डरावनी भयानक, वो दिल से हवा हो गई। सब कुछ नया है, सब कुछ अच्छा है। कॉलेज के ये तीन साल कैसे निकल गए पता नहीं चला। बीच में कुछ भी भूत प्रेत आत्माओं से जुड़ा नहीं हुआ। दोनों ने एक कंपनी में ट्राई करा था, मतलब जो इनको आगे फ्यूचर में करना है उससे related में इन्होंने एक कंपनी में ट्राई करा। कमाल की बात कि दोनों को ही ऑफर लेटर आ गया, दोनों की जॉब पक्का हो गई। घर वालों ने कहा कि भाई ऐसी दोस्ती हमने नहीं देखी कि बचपन में, मतलब थर्ड क्लास से ये दोनों साथ हैं, सेम इनका फ्यूचर चल रहा है और अब कंपनी भी सेम ही मिली है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। ये दोनों दोस्त कम भाई ज़्यादा हैं, एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं और ज़िंदगी अच्छी चल रही है। दोनों जिस जगह आए हैं वहाँ इंटरव्यू अच्छा हुआ, पैकेज अच्छा मिला, तनख्वाह सब कुछ अच्छी थी और उन्होंने रहने के लिए एक बढ़िया सा घर भी दिया और ये कहा कि अगर आप दोनों चाहते हो मतलब कि एडजस्ट करना तो रुक सकते हो दोनों को, वरना अलग अलग घर का मतलब ये नहीं कि आलीशान बहुत बंगला मिल गया, एक अपार्टमेंट में एक कमरा, मतलब एक घर। तो दोनों ने कहा कि नहीं, हमारे को दो दो देने की ज़रूरत नहीं है, हम एक में ही सेटल हो जाएंगे और भाई जैसे हैं हम, बचपन से हम दोनों साथ हैं। कंपनी वालों को भी अच्छा लगा। और इस कंपनी का कुछ मतलब ऐसा रहा कि जब इनकी ज्वाइनिंग हुई उसके बाद कोई गवर्नमेंट का हॉलीडे था या क्या था, तकरीबन सात आठ दिन की छुट्टियां मिली और ये दोनों ही अपने शहर से दूर हैं, एक नए शहर में हैं। यार इतने दिन की छुट्टी मिली है और कमाल की बात यह है कि हमने ये शहर देखा नहीं है, क्यों ना मोटरसाइकिल उठाकर छः सात दिन के लिए जो हमारे को छुट्टियां मिली हैं, घर पर तो हमें रुकना ही है, हम निकल जाते हैं, देखते हैं कहाँ क्या है। बिल्कुल ठीक है। इन्होंने अपने बैग पैक करे, सामान ज़रूरी जो रखना था रखा और चलते चलते लोगों से जानकारी लेते रहे, यहाँ क्या है देखने लायक, वहाँ क्या है देखने लायक। ऐसे करते करते एक ढाबे पर बैठे तो उस वक्त रात के ग्यारह बज रहे थे। यहाँ ढाबे वाले जो भैया हैं उनसे पूछा कि यहाँ देखने लायक क्या है, और ऐसे ही मतलब जो हर किसी से पूछ रहे थे, तो उसने कहा कि भैया रात हो रही है, अब रात में तो भूत प्रेत ही दिख सकते हैं। ये बात इसे नहीं करनी चाहिए थी क्योंकि ये उस बात को भूल चुके थे, इस तरह का कभी कोई जिक्र नहीं हुआ था। लेकिन तुरंत वो पुरानी यादें ताज़ा हो गईं। भैया क्या बेकार की बातें कर रहे हो, आज की डेट में भू, भूत प्रेत आत्मा होते थोड़ी ना है, क्या कैसी बातें कर रहे हो? कह रहा किसने कहा नहीं होते।
ये जो मारिया जॉर्ज वाला पुल है वहाँ जाकर देख लो, पता पड़ जाएगा। मारिया जॉर्ज वाला पुल, क्यों आपको इस जगह के बारे में पता नहीं है? नए हो क्या यहाँ? उसने कहा हाँ, अभी तीन दिन पहले ही आए हैं। और ये कैसा पुल है? कह रहा बहुत अच्छा पुल है, अंग्रेज़ों के वक्त का है, अंग्रेज़ों ने बनाया है। और हाँ, उस पुल पर रुक कर दिखाना, भूत प्रेत आत्मा नहीं होते। आजकल के बच्चे कुछ मानते नहीं हैं। नहीं, ये मारिया जॉर्ज पुल है कहाँ पर? उसने कहा आप सुबह चले जाना, दिन में इस वक्त जाना बिल्कुल ठीक नहीं है। एक तो आप यहाँ के हो नहीं, जगह भूल गए, रास्ता भूल गए तो आपको रात में समझाने बताने वाला कोई नहीं मिलेगा। और मैं बता रहा हूँ कि वो साधारण नहीं है। अरे आप बताओ तो सही, साधारण है या नहीं है वो हम देख लेंगे। अच्छा आपको देखना है, ज़रूर देखना है, आपको जाना है। हाँ जी बिल्कुल जाना है। तो इस ढाबे वाले ने बताया कि ऐसा है कि अपने साथ ना कोई भी ऐसी चीज़ ज़रूर लेके आना, मतलब वहाँ पर पुल पर, जो कि तुम्हें छोड़ने में अफसोस ना हो, जो कि कीमती हो, तुम्हारे लिए ख़ास हो, हमारे लिए कीमती हो और ख़ास हो। तो दोनों ने हंसकर अपने कलाई को देखा और बोलते हैं कि हमारे लिए तो हमारी घड़ी ख़ास है, हम दोनों ने एक दूसरे को तोहफे में दी थी और दोनों को घड़ी बहुत पसंद है। उसने कहा ठीक है, फिर ये पुल पर छोड़ देना, तभी पुल पार होगा। क्या बेकार की बातें कर रहे हो, हम घड़ी क्यों छोड़ देंगे? तो फिर उसके लिए कुछ लेकर जाओ, कहो तो मीठा बांध दूँ, थोड़ा सा मीठा बांध दूँ, दो चार बर्फ़ी के पीस ले जाओ। नहीं आप कुछ भी बोलोगे हम मान लेंगे, मिठाई बेचने का नया तरीका है क्या? उसने कहा नहीं बेटा, आप लोग नए हो, इस जगह के बारे में जानते नहीं हो, इसलिए आपको बचाने का तरीका है ये। मिठाई के पैसे नहीं लूँगा, लेकिन मेरी तरफ से दो दो मिठाई ले जाओ। उसने दो एक लड्डू एक आध बर्फ़ी रख दी, वास्तव में रख दी। इन्होंने बहुत मना करा, लेकिन उसने ज़िद करी और एक पैकेट में करके इनकी मोटरसाइकिल पर टांग दी कि बेटा मेरी तरफ से ले जाओ, क्योंकि बाद में तुम्हें मेरी बात याद आएगी। अगर वो दिख गई ना तो भागने का भी मौका नहीं मिलता है। इतनी डरावनी, इतनी भयानक चुड़ैल है उस पुल पर। अच्छा, पुल पर चुड़ैल है, आपने देखी है? कह रहा हाँ, बीसियों बार देखी है मैंने, और मैं जानता हूँ कि उसे पार करना कैसे होता है, इसीलिए मिठाई मैं हमेशा लेकर चलता हूँ। अच्छा, मिठाई लेकर जाएंगे तो वो भूखा है क्या भूत प्रेत जो है, जो कि मिठाई ही खाता है? कह रहा मजाक सूझ रहा है, हैं? कम से कम सत्तर अस्सी लोगों को निगल चुकी है वो। क्या आप बेकार की बातें कर रहे हो? मतलब आपने देखा है कि उस भूत ने अटैक कर दिया, वो खा गई किसी को, कच्चा चबा गई, क्या बोल रहे हो? कह रहा बेटा जाओ और मैं बता देता हूँ तरीका कैसे है वहाँ तक पहुँचने का। बीच में तकरीबन छः किलोमीटर बाद, ठीक है, एक मतलब साइन बोर्ड आएगा जिसमें कि आपको राइट हैंड साइड पर मुड़ना है। और बड़ी सी पहचान क्या होगी कि एक बहुत बड़ा विशाल पेड़, मतलब गोलाई में होगा, उसमें से जाना है और वो जंगल का रास्ता है, सीधा पुल पर जाएगा।
जंगल? यहाँ जंगल भी है? मतलब शेर चीते भालू वगैरह? कह रहा नहीं, अब वो तो नाम को ही है, लेकिन है जंगल ही, घना है, पेड़ है चारों तरफ, लेकिन कमाल की बात यह है कि चलता रास्ता है, शॉर्टकट है, और आप मोटरसाइकिल से भी जाओगे तो ऐसा लगेगा नहीं कि आप जंगल में चला रहे हो, एकदम प्लेन है, मट्टी जो है, ऐसा नहीं कि कहीं से गड्ढा वगैरह है, बहुत आराम से मोटरसाइकिल जाएगी और वो सीधा उसी पुल पर जाती है। और पुल आराम से पार करिएगा, पुल पर रुकना मत, और अगर वो दिख गई तो ये मिठाई याद रखना। अच्छा अच्छा, मिठाई अगर वो दिख जाएगी तो हम उसे अपने हाथों से खिला दें। उसने कहा बहुत मजाक सूझ रहा है, जब वो दिखेगी और मेरी बातें याद आएंगी ना, तब तुम्हारे हाथ पैर कांपेंगे। इनमें जो अजय है ना, इसके मन में बिल्कुल भी डर नहीं है, लेकिन सूरज को हल्की सी सरसरी सी होने लगी कि भाई ये जो हम कर रहे हैं गलत है। अजय ने कहा तू पीछे बैठना, मैं मोटरसाइकिल चलाऊंगा, तू टेंशन क्यों ले रहा है। अब इन्होंने रुक कर दिया भाई साहब जंगल का, सीधे गए। हाँ, कुछ समय बाद छः किलोमीटर बाद एक सीधे हाथ को मोड़ आया जिसमें कि एक गोलाई शेप में पेड़ था, मतलब देखकर उसे ऐसा लगता था जैसे कोई दरवाज़ा बना हुआ हो। उससे जब अंदर चले तो दो एक बार इन दोनों के बीच में जाए ना जाए वाली बात हो रही थी, लेकिन फिर चल पुल तो देखकर ही आते हैं। चांदनी रात है और बड़ा सुहाना सा मौसम है, रोशनी भरपूर है, मतलब यहाँ कोई स्ट्रीट लाइट नहीं चल रही, लेकिन चांदनी रात है तो रोड साफ दिख रही है, हरे हरे पत्ते साफ दिख रहे हैं, और जो मोटरसाइकिल की रोशनी है उससे तो चार चांद लग ही रहे हैं। मौसम बहुत बेहतरीन हो रहा है, अब रात काफ़ी है। इन्हें कुछ दूर चलने के बाद ये लगा कि भाई हमने बहुत बड़ी गलती कर दी, घर से कुछ खाने को भी लेकर आना चाहिए था। यहाँ इतने अच्छे मौसम में कोई ट्रैफिक नहीं, कोई कुछ नहीं, कहीं बैठकर आराम से खाते और घर से चाय लेकर आते थर्मस में और यहाँ बैठकर चाय कॉफ़ी पीते। यार हमने गलती कर दी, चल कोई बात नहीं, कल फिर आएंगे। इन्होंने ऐसा सोचा और ये पुल के नज़दीक आ गए। पुल दिखा, काफ़ी ऊंचा, बेहतरीन और एक कमाल का पुल है। ढाबे वाले भैया ने ये बताया था कि ये अंग्रेज़ों ने बनाया है, इसकी बनावट बहुत अलग लग रही है। ये पुल के बीचों बीच आए थे, इन्होंने मोटरसाइकिल रोक दी। रोकने के बाद दोनों पुल से पानी की तरफ देख रहे थे, नदी देख रहे थे। अच्छी खासी लंबी चौड़ी गहरी सी नदी लग रही थी। चांदनी रात है और जो चांदनी है जो कि पानी से टकरा कर थोड़ी थोड़ी एक रिफ्लेक्शन पैदा कर रही है, वो बहुत बेहतरीन लग रहा है। मौसम बहुत एक स्वीट और अच्छा मौसम है, ठीक है। यहाँ डर नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। अजय और सूरज पुल के रेलिंग पर खड़े हुए थे और मतलब उससे टिक कर खड़े हुए थे और पानी की तरफ देख रहे थे। तभी होता क्या है कि कुछ आवाज़ अजीब सी, जैसे कि चमगादड़ की है या किसी अजीब से जानवर की है, वो आनी तेज़ शुरू हुई और फिर कुत्तों के रोने की आवाज़ें आई।
अब कुत्ता या सियार इस तरह से रोता है और डरावना सा माहौल बन जाए तो ऐसे में तो घर निकल जाओ तो ज़्यादा बेहतर है। अजय को यहाँ डर लगने लगा कि भाई ये जो अभी आवाज़ आई थी ये भी गलत है और इस तरह से कुत्तों का रोना अशुभ होता है। अरे क्या शुभ अशुभ, हमें कोई भूत प्रेत तो दिखा नहीं, तू अब भी ये कुत्ते रो रहे हैं या सियार रो रहे हैं उनकी वजह से तू शुभ अशुभ बता रहा है। अजय और सूरज के बीच में बहुत देर तक इस तरह की बातें चलती रही। तभी सूरज ने क्या कहा कि पुल के सामने कॉर्नर पे जो खड़ी है ये वही औरत है ना। अब होता क्या है कि सूरज और अजय जब बात कर रहे थे, सूरज ने अजय से कहा कि भाई वो जो सामने पुल के कॉर्नर पर खड़ी है ये कुछ कुछ वैसी ही औरत नहीं लग रही। अजय ने कहा कि तू मुझे डरा रहा है। नहीं भाई ध्यान से देख तो सही। जब अजय ने भी उस तरफ देखा तो हाँ ये औरत वैसी ही लग रही है जो कि इन्हें पहले दिख चुकी है, जिससे ये डर रहे थे। वो धीरे धीरे इनकी तरफ बढ़ना शुरू हो गई थी और इन्हें अब डर ज़्यादा लग रहा है। अजय ने सूरज से कहा कि वो जो उसने ढाबे वाले ने लड्डू वगैरह मिठाई दिए हैं वो जल्दी से निकाल ले। अरे नहीं, ये ये वो थोड़ी ना होगी, ये तो हमें जब हम ट्वेल्थ क्लास में थे तब दिखी थी, ये वो है। नहीं, अगर ये वो नहीं हुई हम इसे क्या पास जाकर देखें, मिठाई ले लेते हैं हाथ में। अरे नहीं भाई, मेरे को कहीं नहीं जाना। अब ये दोनों तो आपस में बात कर रहे थे। होता क्या है कि वो रेलिंग के ऊपर खड़ी हो गई और जैसे ही खड़ी हुई उसने देखा इन दोनों की तरफ और उसने छलांग लगा दी नदी में। अब इन दोनों के हाथ पैर फूल गए कि ये क्या हुआ है हमारे सामने, मतलब कोई इस तरह से भाई बचाना चाहिए इसे। अब अजय ने बिल्कुल बिना देरी करे फटाफट से अपनी शर्ट हटाई और घड़ी उतारी, जूते खोले और कूद गया पानी में। जब पानी में कूदा तो कुछ देर उसने ढूंढा, मतलब छटपटाहट सी हुई पानी में, उसने ढूंढा लेकिन नहीं मिली, नहीं दिखी। पानी का तेज़ बहाव कहीं उसे ले तो नहीं गया, और भाई जिसे तैरना नहीं आता उसके लिए तो 10-15 सेकंड ही बहुत बड़ा भयानक एक हादसा। खैर, अजय कूदा था और सूरज उसे अपने दोस्त को ध्यान से देख रहा है और बार बार चिल्ला चिल्ला कर पूछ रहा है कि क्या हुआ, मिली क्या वो, कहाँ गई, क्या हुआ, अरे क्या वो ठीक है, कहीं पानी के बहाव में बह गई, डूब गई, भाई ध्यान से देख। अब वो ढूंढ रहा है, अजय कोशिश कर रहा है और सूरज बाहर पुल के ऊपर है, इंतज़ार कर रहा है कि भाई एक अच्छी खबर मिले, ये बुरी खबर हमारे सामने जो हुआ है गलत है भाई। तभी होता क्या है कि सूरज को किसी के धीरे धीरे हंसने की आवाज़ आई अपने बहुत पास से। इसने पलट कर देखा तो इसके हाथ से तकरीबन डेढ़ दो हाथ दूरी पर वो औरत खड़ी है। उसके हाथ लंबे हैं।
नाखून वास्तव में डरावने और भयानक है। वो जो चांदनी रात में हल्की हल्की सी जो रोशनी सड़क पर बिखर रही थी, आज वो डरावनी लग रही है, क्योंकि वो रोशनी में उसको देख रहा है और उसका चेहरा बहुत भयानक है। ऐसा लग रहा है कि पूरे चेहरे पर जैसे कि हल्दी लगी हो, एक मोटा माथे पर कुमकुम का एक बिंदी लगी हुई है, बड़ी डरावनी सी भयानक सी उसकी आंखें हैं और चेहरा इतना डरावना है कि उसको देखने के बाद इसका हलक सूख गया और इसे समझ नहीं आ रहा कि मैं यहाँ से चिल्लाऊं, भागूं, मदद मांगूं, क्या करूं। वो धीरे धीरे इसकी तरफ बढ़ रही थी और वहाँ अजय उसे ढूंढने में लग रहा था। अब होता क्या है कि सूरज उससे डर रहा था और दो दो कदम पीछे चल रहा था। तभी वो इसके एकदम पास आई और धीरे से क्या बोलती है कि जाने की बारी उसकी है जो कि पानी में कूदा है, तू क्यों घबरा रहा है, अरे तू क्यों डर रहा है। उसने बस इतना बोला और उसके बाद इस दोस्त ने भागकर अजय की तरफ आया। मतलब कि अजय पानी में ढूंढता ढूंढता थोड़ा सा आगे तक हो गया तो ये पुल में भागता हुआ उस तरफ आया। रेलिंग तक जाने के बाद अपने दोस्त से बोलता है कि पानी से बाहर आ, जल्दी पानी से बाहर आ। उसने जब इस तरह से बोला तो अजय की नज़र ऊपर की तरफ गई तो उसने देखा कि पुल पर वो औरत खड़ी है जिसको बचाने के लिए कूदा था। एक मिनट नहीं लगा उसे समझने में कि हम किसी ऐसी शक्ति के आसपास आ चुके हैं जिसके बारे में वो ढाबे वाला बता रहा था। उसने तेज़ी से चिल्ला के बोला कि वो जो मिठाई है वो सड़क पर फैला दे, जो मिठाई है सड़क पर फैला दे। लेकिन मिठाई तक जाने के लिए उसे अब इस प्रेत, चुड़ैल, जो मर्जी कहो, इसको पार करके उधर जाना होगा। पॉसिबिलिटी बहुत कम है। ऐसा कैसे करेगा? मतलब कोई इंसान हो तो चलो ठीक है, इधर उधर से आप भाग कर निकल जाओ, लेकिन भाई सामने उसे वो दिख रही है, उसे कैसे वो पार करे। इनका जो दोस्त है, मतलब जो अजय था, उसने तैर कर फटाफट से नदी पार करी, दूसरी तरफ गया, पुल के ऊपर चढ़ा और जब आ रहा था तो इसे अपना दोस्त नहीं दिख रहा था, सिर्फ वो औरत दिख रही थी। अब ये घबरा गया कि इतनी देर में मेरा दोस्त कहाँ कहाँ चला गया। अजय ने बहुत बार चिल्ला चिल्ला कर सूरज को आवाज़ दी, लेकिन उसका कोई अता पता नहीं। पास जा नहीं सकता क्योंकि वो जो महिला है वो मतलब काफ़ी डरावनी दिख रही थी और जो साधारण एक हाइट होती है उससे वो ऊंची दिख रही थी। बार बार वो रेलिंग पर खड़ी होती थी, उसकी तरफ देखती थी, फिर उतर जाती थी। यानी कि फिर से वो इस बात को दोबारा खेलना चाह रही है कि मैं पानी में कूदूंगी और ये दोबारा पानी में कूदेगा। लेकिन इस बार ये तैयार है कि मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा। सबसे पहला तो काम है कि मैं अपने दोस्त को ढूंढूं कि वो है कहाँ, और वो पुल के ऊपर ही खड़ा था, लेकिन इसे दिख नहीं रहा था। छलावे का जो ये खेल था जिसमें उसने एक ऐसी बीच में परत पैदा कर दी, इन्हें ऐसा लगा कि हम एक दूसरे को देख ही नहीं पा रहे थे। ना जाने कैसे क्या हुआ, बिजली कड़की या एकदम से वो मौसम बदला या इनके फेवर में रहा, इनके घर वालों के पूजा पाठ शायद काम आ गए, जो कि दोनों एक दूसरे को कुछ मिनट बाद देख पाए और दोनों एक दूसरे को देखकर डर गए थे कि यानी कि हम काफ़ी देर से एक दूसरे के सामने खड़े हैं लेकिन एक दूसरे को देख नहीं पाए, ऐसा हो कैसे सकता है। अब जैसे ही दोनों ने एक दूसरे को देखा, भाग कर गले लगे और भाई तू ठीक है, भाई तू ठीक है, हाँ मैं ठीक हूँ। अब वो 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 औरत औरत कहाँ गई और यहाँ यहाँ से चल, जल्दी चल। अब ये दोनों भाग कर मोटरसाइकिल की तरफ आ रहे थे। जैसे ही दोनों मोटरसाइकिल पर बैठे तो इन्हें बचाओ बचाओ इस तरह से कुछ आवाज़ें आई। दोनों मोटरसाइकिल से उतरते हैं, देखते हैं कि वो औरत पानी में है और बार बार उसका एक हाथ ऊपर आ रहा है, वो बचाओ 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 इस तरह से कर रही है। अब एकदम से इन दोनों के मन में दोबारा से ये बात आई कि भाई इसे बचाना चाहिए, पता लगा हम इसे भूत प्रेत समझ के किसी इंसान को इस तरह से छोड़ कर जा रहे हैं। ये तो छलावे का खेल होता है कि जो आपको दिखाना है उतना ही दिखेगा, जैसा आपको समझाना है वैसा ही वो समझाएगा। उसे बचाने के चक्कर में ये छलांग लगाने ही वाले थे, तभी फिर से किसी की हंसी की आवाज़ आई। तो देखते क्या है कि वही औरत इनकी ठीक बाइक के पीछे बैठी है और इस बार उसका एक हाथ नहीं है, यानी जो पानी में दिख रहा है वो हाथ इसी का था। सूरज ने ज़बरदस्ती अजय को कहा कि भाई अब तू मोटरसाइकिल से उतरेगा नहीं, बैठ जा बस। और उसने मिठाई का जो थैला है उठाकर पानी की तरफ फेंका और बस वहाँ से ये निकल गए। और मोटरसाइकिल जितनी तेज़ चला सकता था उतनी तेज़ चलाकर इसने वो पुल पार करा। अब होता क्या है कि यहाँ से मोटरसाइकिल भगाने के बाद जब तक ये चलाते रहे जब तक कहीं रोशनी और सिटी वगैरह नहीं दिखी। वहाँ पर आने के बाद एक ढाबे पर इन्होंने मोटरसाइकिल रोकी, मुँह हाथ धोए और उसके बाद हाँफते हाँफते पानी मांग रहे थे, बस एक गिलास पानी मिल जाए। बेटा तुम ठीक हो? हाँ जी। नहीं क्या हुआ, कोई मतलब पीछा कर रहा था क्या तुम्हारा, जो इतने घबरा रहे हो, क्या हुआ है? इन्होंने उस पुल के बारे में हल्का सा जिक्र करा था और बाकी की सारी बातें इस ढाबे वाले ने बता दी। कह रहे कि वहाँ पर तुम छोड़ कर क्या आए हो, क्योंकि अगर नहीं छोड़ा होता तो मुश्किल ही है कि दोनों में से यहाँ कोई मतलब सक्षम पहुँचता। उसके बारे में बहुत कुछ सुना है। वो महिला कौन है? तो बताया कि अंग्रेज़ों के वक्त से वो एक तरह से उसी पुल पर है और उसके साथ कुछ ऐसा गलत हुआ जिसकी वजह से पूरा ख़ानदान उसका उस पानी में चला गया था, एक अंग्रेज़ की वजह से जिसने ये पुल बनाया था। उसके नाम से आज वो मतलब कह सकते हैं कि वो बदला लेती है। ये कहते हैं दोनों कि वो एक ऐसा सच था नितिन भाई जो हमने अपनी आंखों से देखा और दोबारा नहीं देखना चाहते।
आज भी अगर उस पुल की तरफ हमारे को कहे कोई कि आप इतने रुपए लो, उतने लो या कुछ भी करो, ठीक है, हम जाएंगे नहीं। हमने कोई ट्राई टेस्टिंग नहीं करनी, लेकिन एक दूसरे के साथ हम कल भी खड़े थे और आज भी खड़े हैं। ये दोनों एक दूसरे के आज भी घनिष्ठ मित्र हैं। और इनमें से एक मित्र ने कहानी देखनी शुरू करी हमारी, तो कहा कि हम भी शामिल करना चाहते हैं, बस एक बार मेरे दोस्त की अनुमति मिल जाए। मैंने कहा चलिए ठीक है, जैसा आपको सही लगता है। तो आज की कहानी में इतना ही। आज की कहानी आपको कैसी लगी मुझे बताएगा ज़रूर। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट में लिखिएगा जय वीर बालाजी महाराज, आपका नाम, आपकी जगह। किसी भी बात पर विश्वास करो ना करो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन बस एक बात हंड्रेड परसेंट अपने मन में बैठा लो कि ईश्वर चमत्कार करते हैं, आप दृढ़ विश्वास रखो। So thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन है, मुलाकात करूंगा आपसे एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, धन्यवाद।